दूर के एक जंगल में बहुत सारे चिरिया रहा करते थें उन्ही में एक चिरिया काफी गरीब थी उनके एक बच्चे थे वह बच्चे काफी भूखे थे ममा ममा मुझे भूख लगी है ममा मुझे खाने को दो न तब मा बोलती है अच्छा ठीक है बेटा मैं खाने के लिए कुछ देखता हूँ और जाता हूँ और लाता हूँ फिर वहाँ से चिरिया उर जाती है और पॉख बहुत दूर चली जाती है पर उसे एक भी दाना नहीं दीखता है बहुत समय बाद उसे एक दाना दीखता है अरे दाना मिल गया मिल गया अच्छा एक ही दाना है चलो इसी को मैं खाता हूँ और कुछ अपने बच्चों को लिए ले चलता हूँ वह दाना मुह में उठा लेती है फिर वहाँ से निकल उरती है फिर उरते उरते वहाँ ठक जाती है और एक पेर के डार तभी मूँ का दाना गिर जाता है और वहाँ फंच जाता है फिर अरे यह क्या हो गया यह मेरा तो दाना इसी में गिर गया और मैं कैसे इसे निकालूँ मैं जाते हूँ दूसरे चिरिया से मदद मांगती हूँ और वहाँ से वह उर जाती है बगल की एक चिरिया से वह मदद मांगती है अरे बहन मेरा दाना उस लक्री में जाकर फंच गया है तुम उसे निकाल दो या निकालने में मेरी मदद करो यह बात चिरिया सुन चिरिया उसके मदद नहीं करती है अब बोलती है तुम्हारा दाना है तुम निकालो, मैं क्यों निकालने जाऊं फिर चिरिया बोलती है मेरा एक ही दाना था मैं वह कैसे खाऊं, कैसे लेकर घर जाऊं मैं कैसे खाई, मेरा बच्चा रोए रोए मैं कैसे खाऊं मैं कैसे घर लेकर जाऊं मेरा बच्चा है मेरा बच्चा रोए रोए वह गाना गाती है और वहां से चली जाती है फिर वह दूसरे चिल्या के पास आती है और फिर वह गाना गाती है मेरा दाना उस लक्री में जाकर गिरा मैं का खाओ, का पीओ, का लेकर मैं घर जाओ मेरा दाना उस लक्री में गिर गया है मैं का खाओ, का पीओ, और क्या लेकर मैं घर जाओ यह बात चिरिया सुन बोलती है तुम्हारा दाना गिर गया है, तो मैं क्या करूँ, वह भी मदद नहीं करती है, फिर वह बूर कर चली जाती है, घर पर पहुचता है, और उसकी बेटी बोलती है, मम्मा मम्मा आ गई, मम्मा मुझे खाना दोना, तो वहा खाना नहीं लाती है, तो वहा नहीं दे पाती है, वहा भूखे ही रहती है, बच्चा,